हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं अंकुरित मूंग दाल के पराठे। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, इसे बनाना बिल्कुल आसान है। वैसे तो ये पराठे बहुत ही टेस्टी लगता है और साथ ही साथ ये हेल्दी भी होता है। इसे बनाना बहुत ही इजी और सिंपल है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेते हैं हरी मूंग दाल। एक कप मैंने मूंग दाल लिया है और इसको हम रात भर पानी में डाल के इसको रख दिए थे। ये बहुत ही अच्छी तरह से फूल जाता है। दाल को अच्छी तरह से छान लेंगे और इसके बाद हम कॉटन कपड़े में इसे अच्छी तरह से रख देते हैं मोड़कर। तो इस तरह से दाल ये है अंकुरित हो जाता है, रात भर के लिए रख देते हैं, बहुत ही बढ़िया से अंकुरित हो जाता है। अब यहाँ पर लेते हैं एक मिक्सी जार, इसमें हम डालकर इसको हम अच्छी तरह से पीस लेंगे। इसमें हल्का सा पानी डालकर इसको हम हल्का सा दरदरा पीस लेते हैं। तो देखिए इस तरह से दाल को हम पीस लेंगे। यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन लेते हैं, इसमें हम दाल को डालेंगे। हल्का सा इसमें दाल वाला पानी डालते हैं इसमें। तो इस तरह से हमें मूंग दाल को दरदरा रखना बहुत ही बढ़िया एकदम पराठा बन के रेडी होता है। अब यहाँ पर हम डालते हैं गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा मैंने दो से तीन बड़े कप लिया है और इसको भी हम डाल देते हैं। और साथ ही में हम लेते हैं यहाँ पर बारीक कटी हुई लहसुन और दो से तीन हरी मिर्ची। अगर आप अपने बच्चों के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर हरी मिर्ची कम डालिए। और साथ में ही डालते हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और यहाँ पर हम लेते हैं आधी छोटी चम्मच ब्लैक पेपर और इसके बाद हम डालते हैं एक चम्मच धनिया पाउडर। अब इसके बाद हम डालते हैं यहाँ पर आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में हम डालते हैं नमक स्वाद के अनुसार। थोड़ी सी और हल्दी पाउडर हम डालेंगे और इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से हाथों से मिक्स करेंगे। सारी चीज़ों को हमें बहुत ही अच्छी तरह से मिला लेना है दोस्तों। इस तरह मिलाते हुए हमें बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट डो तैयार करना है। अब यहाँ पर हम डालते हैं दो से तीन बड़े चम्मच रिफाइन तेल। इसमें डालकर हमें बहुत ही अच्छी तरह से अब इसे आटे की तरह गूँथ लेना है। अगर ज़रूरत पड़े तो हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छी तरह से हमें गूँथ लेना है। जिस तरह घर में रोटियाँ के लिए आटा गूँथते हैं, उसी तरह से हमें आटे को गूँथ लेना है। बहुत ही सॉफ्ट डो तैयार करना है। गूँथने के बाद कुछ इस तरह से आटा तैयार हो जाता है। वैसे हमें सॉफ्ट डो तैयार करना है। अब इसके बाद हम यहाँ पे एक चकले लेते हैं और इसको हम पेड़ा जैसे बना लेते हैं। इस तरह से हम एक बड़े साइज़ का लोई बना लेते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा साइज़ रख सकते हैं।
अब यहाँ पर हल्का सा आटा हम हल्का सा छिड़क कर इसको हम अच्छी तरह से बेलेंगे। जिस तरह से रोटी बेलते हैं उसी तरह से हमें इसे बेलना है। ज़्यादा हमें पतला भी नहीं बेलना है और ना ज़्यादा इसे हमें थिक भी रखना है दोस्तों। हमें इसे बहुत ही अच्छी तरह से बेल लेना है। बेलते समय अगर रोटी चिपकने लगेगा तो हल्का सा आटा डाल दीजिए और इसको अच्छी तरह से बेल लीजिए। यहाँ पर एक चम्मच रिफाइंड तेल लेते हैं, इसको हम चारों तरफ मिला लेते हैं तेल से और इसके बाद इसको फोल्ड करके इस तरह से हम तेल लगाते हैं और इसको भी इस तरह से हम फोल्ड कर लेते हैं। हाथों से इस तरह से प्रेस कर लेते हैं, तब इसके बाद हम अच्छी तरह से इसे हम बेलेंगे। पराठे को बेलते समय हमें चारों तरफ अच्छी तरह से बराबर बेल लेना है, तभी हमारा पराठा बहुत ही अच्छी तरह से बनेगा। तो मैंने हल्का सा आटा को अच्छी तरह से डस्ट कर लिया है। फिर इसके बाद हम अच्छी तरह से पराठे को बेल लेंगे। ये पराठे खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है दोस्तों, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अब इस पराठे को हम बेल लिए हैं, अब चलिए इसे हम सेकेंगे। तवा को मैंने बहुत ही अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब इसमें हम पराठे को डालेंगे। अब यहाँ पर हम पराठे को अच्छी तरह से पलट लेंगे। यहाँ पर हल्का सा लो फ्लेम कर लेते हैं और इस पराठे को हमें अच्छी तरह से पकाना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रखना है हमें। पराठे को दोनों साइड उलट पुलट करके हमें अच्छी तरह से इसे सेक लेना है। अब यहाँ पर हम हल्का सा तेल लगाते हैं और इसको हम अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेते हैं। आप इसके जगह बटर या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इसे हम अच्छी तरह से पलट देंगे। फिर इसके बाद हम हल्का सा ऑयल लगाते हैं और हमें इसे अच्छी तरह से मिला लेना इस तरह से। हल्का सा तेल लगाते समय हमें इसे प्रेस करना है ताकि जो ये पराठा है बहुत ही अंदर से सॉफ्ट बने और ऊपर से क्रिस्पी बने। तो इस तरह से हमें हल्का सा प्रेस करना है और ये जो पराठा है बनके बहुत ही अच्छी तरह से रेडी होता है। बहुत ही कम समय में और ये झटपट बनने वाला ये पराठा है। आप अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है दोस्तों पराठा। मैंने पराठे को चटनी के साथ सर्व किया है, आप चाहे तो अपने मनपसंद सब्जी के साथ भी इसे खा सकते हैं। पराठे बहुत ही हेल्दी होता है दोस्तों, इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.